आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है फ्रेंड्स, क्योंकि आज की वीडियो में कुछ मैं अलग आपको बताऊंगी। आज मैं आपको घर को डेकोरेट करने के लिए एक दो बहुत अच्छे टिप्स बताऊंगी, जिन्हें जो बिगनर्स हैं ना, जिन्हें स्टिचिंग सिलाई नहीं आती है, वो भी अपने घर को घर में पड़े बेकार चीज़ों से सजा सकते हैं। फ्रेंड्स, हम सभी को स्टिचिंग नहीं आती है और आजकल घर को ना, बेड को या फिर सोफ़े को सजाना सबको बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो मैं कुछ ऐसे टेम्परेरी हैक्स आपके साथ शेयर करूँगी जिससे क्या होगा ना, आप अपनी चीज़ों को सजा भी लोगे और जब उनको हटाना हो तो आप बड़े इजीली उनको हटा भी सकते हो। तो सिर्फ इन चीज़ों को सजाने के लिए हमें फ्रेंड्स चूड़ियों की ज़रूरत पड़ेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, बढ़ते हैं हम अपने पहली वीडियो की तरफ। Hello everyone, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, सबसे पहली मेरी हैक है, इस तरह के क्वेश्चन सबके घर में होते हैं और जब ओकेजन्स कोई त्यौहार आते हैं तो हमें इन्हें सजाना रहता है। बट फ्रेंड्स, अगर हम स्टिचिंग करते हैं ना तो उन्हें निकालने में बड़ी प्रॉब्लम होती है। तो आज मैं आपको ऐसे हैक बताऊंगी जिससे आप बिना स्टिचिंग के इसे डेकोरेट कर सकते हो अपने सोफ़े को, दीवान बेड को, ठीक है। तो फ्रेंड्स, आपके घर में आपके जो भी दुपट्टा हो, मेरे तो सिंपल सा है, अगर आपके पास बनारसी दुपट्टा है या कुछ जरी वर्क वाले दुपट्टे हैं तो उन्हें कैसे करना है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, आप कुशन ले लीजिए, छोटा या बड़ा जैसा हो उस हिसाब से दुपट्टे का साइज़ या तो डबल कर लीजिए या तो अगर बड़ा है तो सिंगल ही रहने दीजिए। उसके बाद दो तरीके से आप इस तरीके से मोड़ दीजिए, आपने देखा होगा, और इस तरीके से हम फिर इसको मोड़ देंगे। देखिए, मोड़ने के बाद ये अच्छे से कवर हो गया है, ठीक है। अब कवर होने के बाद फ्रेंड्स, हमें क्या करना है, जो दोनों ऊपर की तरफ मुड़े हुए हैं ना, वहाँ हमें एक चूड़ी, एक बैंगल डाल देनी है। और बैंगल डालने के बाद हमें यहाँ लगा लेना है एक रबर, ठीक है। और रबर लगाने के बाद आप देखोगे फ्रेंड्स, इस कुशन का ना पूरा लुक ही चेंज हो गया है। और बिना स्टिचिंग के इस तरीके से आप अपने तीन चार कुशन जब रेडी कर लोगे ना, और जब अपने ड्राइंग रूम को डेकोरेट करोगे ना, बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लगेगा और बहुत सारे लोग आपकी तारीफ़ करेंगे और आपसे पूछेंगे आपने ये कैसे किया है। तो ये देखिए, बिना स्टिच किए हमने सिंपल सा ये अपना कुशन रेडी कर लिया है और ये देखिए कितना ब्यूटीफुल लग रहा है ना। तो इस तरीके से आप अपने घर को डेकोरेट कर सकते हो। चलिए फ्रेंड्स, बढ़ते हैं अपने दूसरे टिप्स की तरफ। मेरी दूसरी टिप्स है फ्रेंड्स रिंग्स को लेके, ऑर्गेनाइज़र को लेके। फ्रेंड्स, इस तरह के जो रिंग के डब्बे आते हैं ना, उसमें आप मोस्टली देखते होंगे सिर्फ एक ही उसमें रहता है, एक होल रहता है एक रिंग को लगाने का। बट अगर हम चाहें ना फ्रेंड्स, तो इसमें और भी चीज़ों को ऑर्गेनाइज़ कर सकते हैं। जैसे कि मैंने इसमें दो होल्स और कर दिए, बहुत आसानी से हो जाते हैं क्योंकि इसके अंदर फोम ही रहता है और ऊपर वेलवेट होता है। तो इस तरीके से आप इसमें तीन रिंग्स अपनी ऑर्गेनाइज कर सकते हो। तो है ना छोटा सा हैक, बट कितने काम का है फ्रेंड्स। तो ये सब जो हैक्स होते हैं फ्रेंड्स, इनसे हमारा जो काम है ना वो इजी हो जाता है और हमारी चीज़ें ना बहुत अच्छे से ऑर्गेनाइज हो जाती हैं। तो आई होप आपको ये वाली टिप्स भी पसंद आई होगी और इसे ट्राई ज़रूर करिएगा। फ्रेंड्स, जो भी चैनल पे न्यू है, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, पसंद आए तो लाइक करिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट टिप्स की तरफ, जो है वो भी बहुत ज़्यादा यूज़फुल।
फ्रेंड्स, हम सबके घरों में छोटे बच्चे रहते ही हैं और बच्चे जब पेंसिल वगैरह शार्प करते हैं स्कूल में ना, तो टीचर्स उन्हें डांटती भी हैं कि आप यहाँ कचरा कर रहे हो इस, और बच्चों को बार बार डस्टबिन के पास जाना पॉसिबल नहीं हो पाता है। तो उसके लिए मैं एक बहुत अच्छा हैक आपको बता रही हूँ। आप क्या करिए फ्रेंड्स, एक छोटा सा आ, मतलब जो ज्वेलरी वाला पर्स होता है ना, वो हम सबके घरों में होता है। तो बस आप एक पिन ले लीजिए और एक ज्वेलरी का पर्स ले लीजिए और उसे अपने बच्चे के अंदर बैग में ना इस तरीके से टक कर दीजिए। इसे टक करने से क्या होगा, आपके बच्चे जब भी पेंसिल वगैरह शार्प करेंगे ना, तो इसी बैग में शार्प करके रख देंगे, क्योंकि छोटे बच्चे तो करते ही रहते हैं और इस तरीके से उनके अंदर बहुत अच्छी हैबिट भी हो जाएगी। तो ये देखिए, पेंसिल जब बच्चे आपके शार्प करेंगे तो शार्प करने के बाद कचरे को इसमें डाल देंगे। इससे उन्हें बार बार ना डस्टबिन की तरफ जाना नहीं पड़ेगा, टीचर की डांट भी नहीं पड़ेगी और हमारे बच्चों का काम भी हो जाएगा। तो देखिए कितना छोटा सा ये हैक था, टिप्स था, जो हमारे लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल हो जाता है। तो I am sure आप ये टिप्स ज़रूर ट्राई करेंगे अपने बच्चों के साथ। तो ये टिप्स भी कैसी लगी फ्रेंड्स, कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। उसके बाद जब बच्चे घर आएँ तो उसे आप फेंक दीजिए और साफ़ कर दीजिए। साफ़ करने के बाद वापस से अपने बच्चों के बैग में इसे टक कर दीजिए। ना कोई झंझट है, ना कोई टेंशन है और हमारा काम भी हो गया, हमारे बच्चे भी खुश हो जाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, अब बढ़ते हैं हमारी नेक्स्ट टिप्स की तरफ, जो है कुकिंग को लेके। फ्रेंड्स, हम जब भी कोई सब्जी बनाते हैं ना, अगर हम उसे फ्राई करते समय थोड़ा सा शक्कर डाल देना तो ट्रस्ट में सब्जी मीठी तो नहीं होगी, बट जो सब्जी का कलर होता है और जो सब्जी का कुक होने का प्रोसीजर है वो फटाफट से हो जाता है। ये देखिए हमारा मसाले का रंग कितना अच्छा आया है और फटाफट से रेडी हो गया है। तो फ्रेंड्स, मैं ये बना रही थी कटहल की सब्जी। रेसिपी मैं शेयर नहीं कर रही हूँ, मैंने सिर्फ आपके साथ ये टिप्स शेयर किया। आप जब भी प्याज का मसाला बनाएं थोड़ा सा उसमें चीनी डाल दीजिए। उसके बाद आप अपनी सब्जी का रंगत और टेस्ट देखिए, बहुत ही ज़्यादा माइंड ब्लोइंग होता है। तो ये है फ्रेंड्स कटहल की सब्ज़ी। आपको कैसी लगी बताइएगा ज़रूर, और किस किस को कटहल की सब्ज़ी पसंद है मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद है, तो मैंने सोचा ये टिप्स आपके साथ शेयर कर दूं। आप आगे से जब भी पनीर की या कोई भी सब्ज़ी बना रहे हो, प्याज भून रहे हो, तो थोड़ा सा चुटकी भर उसमें शुगर डाल दीजिए। तो रेसिपी भी बहुत जल्दी मैं लाने वाली हूँ फ्रेंड्स इस सब्ज़ी की, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। उसके बाद फ्रेंड्स मेरी अगली टिप्स भी बेडशीट को लेके है। पहला मैंने आपको कुशन बताया था, दूसरा बेडशीट को। फ्रेंड्स ये तो मैं नॉर्मल सा लगाई हूँ। अगर आप कोई पार्टी वियर मतलब कोई अच्छा सा बेडशीट अपने दीवान बेड में लगा रहे हो ना, वो इस तरह से लटकता है ना तो उतना अच्छा नहीं लगता है। बट अगर आप उसको इस तरीके से करोगे ना, एक चूड़ी अंदर डाल दोगे, बैंगल मोटा रहे थोड़ा सा, और उसके बाद उसी तरीके से रबर लगा दोगे, उसके बाद आप देखोगे फ्रेंड्स इसका पूरा लुक ही चेंज हो जाएगा। इतना सुंदर ये राजाओं महाराजाओं जैसे होता है ना, उस तरीके का ये लुक देता है।
तो अगर कोई बहुत अच्छी बेडशीट हो तो आप इस तरीके से अपने ड्राइंग रूम को डेकोरेट चारों तरफ से कर सकते हो। तो आप ऐसे चारों तरफ जब लगा दोगे, ऊपर से वैसे वाले कुशन लगा दोगे ना, तो ओ माय गॉड आपका ड्राइंग रूम ना बहुत ही ज़्यादा, तो सभी आपसे पूछेंगे आपने ये कैसे किया। तो अच्छी लगी आपको टिप्स फ्रेंड्स तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और कौन सी वाली आपकी फेवरेट है वो भी कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। इसी तरीके की अमेजिंग टिप्स मैं आप लोग के लिए लाती रहती हूँ। चलिए बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट टिप्स की तरफ, जो हमारे पैसे की बचत करेगा और हमारे लिए यूज़फुल रहेगा। फ्रेंड्स, अक्सर रिमोट के जो सेल्स होते हैं ना, वो कभी-कभी ख़राब से हो जाते हैं या उनकी मतलब कम चलते हैं और हमारा काम ठीक से चल नहीं पाता रिमोट का। और अगर हम मार्केट नहीं जा रहे हैं और हमें इंस्टेंट कुछ देखना ही देखना है तो उसके लिए आप क्या करिए ना, एक ले लीजिए एल्यूमिनियम फॉइल और एल्यूमिनियम फॉइल को आप ना पीछे की तरफ लगा के फिर जब आप सेल पे, उसके बाद आप देखोगे आपका जो रिमोट है वो बहुत अच्छे से वर्क करेगा। एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। और अगर ये नहीं करना चाहते हो आप तो दूसरा ऑप्शन ये है फ्रेंड्स, आप ना इस सेल को लेके एल्यूमिनियम फॉइल में लपेट लीजिए और लपेटने के बाद आप इसे धूप में रख दीजिए। धूप में रखने से भी जो सेल की बैटरी है वो चार्ज हो जाएगी और आपका जो रिमोट है वो तीन से चार दिन तो बड़े आराम से चलेगा और आपके पैसे की बचत भी होगी, आपका काम भी हो जाएगा। तो कैसी लगी टिप्स कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स, इस तरह की वीडियोस आपको कैसी लगती है मुझे ज़रूर बताइएगा। मिलेंगे कल नए फिर वीडियो में, तब तक अपना अपनों का ध्यान रखिए and thank you so much for watching my video. Bye bye and take care.